पहली बार डिम्पी ने शाँ परिवार के लिए किया एक बड़ा काम नमस्कार दोस्कों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरिट्स में हंगरी स्पिरिट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजुशर्मा दिल से स्वागत कर दिए हम लोग बहुत बार डिसकस कर चुके हैं कि कुछ भी बिना वज़े नहीं होता है हर काम के पीछे वज़े होती है कोई न कोई रिजन होता है जो आगे जाके हमें पता चलता है प्रेजन टाइम पे हमें लगता है कि बहुत बुरा हुआ मगर जब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो वही रीजन अच्छा लगना शुरू हो जाता है आज की कड़ी में कुछ ऐसा ही दिखाया गया चलिए इस पे चर्चा करते हैं पहले वही निवेदन जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्रिपया कर लिजिए साथ में दोस्तों मेल आपको दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो डिंपी की फ्रेंड्स आई हुई थी और डिंपी की फ्रेंड्स जूते लेके चली गिरसोई में अब यहाँ पे थोड़ा बाई को भी समझना चाहिए था जबकि बाई ने कहा था मैं कुछ ऐसा नहीं करूगी मगर बाई कंट्रोल नहीं कर पाती है जब उसका लेवल बढ़ जाता है तो उसके हाथ में कुछ नहीं रहता वो अपनी जुबान को नहीं कंट्रोल कर पाती और वही हुआ डिंपी से तो वो पहले पीडित थी उपर से जो उसकी फ्रेंड है वो जूते लेकर सोडे में पहुँच गए अब यहीं से ट्रिगर शुरू हुआ डिंपी का उसकी फ्रेंड्स चलीगी जो भी हुआ कारण यह था कि डिंपी को गुस्सा आया और उस गुस्से में उसने गिलास को फेक दिया जबकि बाख खांसी करते हुए भी बाख को ताना देना ज़रूरी लगा कि मुझे नहीं इसको पिला इसको ज़्यादा ज़रूरत है पानी की क्या ज़रूरत थी वो बात बोलने की तो वही पे चीजें हुई गिरी कावया और फिर कावय को होस्पिटर लेके गए तो ये तो हुआ बुरा इंसिडेंट जिसको लेके डिंपी को समने कोसा भी तोशु ने बहुत बोला सब कुछ हुआ मगर इस बुरे इंसिडेंट का असर क्या हुआ इस एक्सिडेंट में क्या अच्छा हुआ अच्छा ये हुआ कि वनराज का कंसर्न सामने आया वन्राज के मुझे एक बार नहीं कई बार हमारा बच्चा करके निकला जो इतने दिनों से कावया सुनना चाहती थी वो बाते सब वन्राज के मुझे निकली और अनुपमा भी पुछ चुछी क्योंकि ये एक दम से ट्रास्फॉर्मेशन होती नहीं है दोस्तो ट्रास्फॉर्मेशन होती है दीरे दीरे आज वन्राज ने इसकी शुरुआत कर दी है बोलके जबकि ट्रास्फॉर्मेशन शुरू हो गई थी पहले से ही जब वन्राज थोड़ा कावया की केर करनी शुरू कर चुका था मन ही मन में उसकी बातों को इग्नोर करना या भी उसके दिल में जो आना तुम चली जो खुद चली जो सोनोग्राफिक राने के लिए किसी को कुछ नाम बताना ये सब चीजें ट्रांसफोर्मेशन का ही हिस्सा होती है तो आज बन्राज ने जो कहा कि हमारा बच्चा ये अब एक बड़ी शुरुवात है काविया की ये हालत बन्राज से देखी नहीं गी और काविया का अपने बच्चे के प्रति जो कंसर्ण है वो तो बहुत ही ज़ादा है और ये कंसर्ण ही इन दोनों को एक करेगा और ये कंसर्ण कैसे दिखा दोनों को अपने अपना अपना एसास कैसे हुआ क्योंकि यह एक्सिरेंट हुआ और एक्सिरेंट में गिलास किसके हाथ से गिरा डिम्पी के हाथ से डिम्पी ने गिराया बाक के हाथ से गिरा अब गयरा अब गयरा है तो डिंपी के कुछ गुट पॉइंट सब दीरे दीरे सामने लाने शुरू कर दिये हैं और इधर वन्राज और काविया की बीच में अच्छा हो रहा है तो यह क्यों हुआ है सब यह इसलिए हुआ है क्योंकि यह इंसिडेंट हुआ यह एक्सिडेंट हुआ तो कहने का मतलब यह है दोस्तों कि डिंपी अपनी तरफ से तो कुछ नहीं करती है शाह परिवार के लिए वो नहीं चाहती है कि मैं कुछ भी सोचू इनके लिए तो बड़ी गंदी फैमली है यह तो मुझे दांटती ही रहती है मगर अनजाने में ही सही डिंपी ने शाह परिवार का भला कर दिया है यह जो किसी को नहीं पता था यह रिष्टा कब तूट गया वनराज और कावय के बीच में किसी को नहीं पता सबको यही है कि इनका बच्चा आने वाला है होगी होगी थोड़ी बहुत लड़ाई मगर इतनी बड़ी बात है इस पूरे जो बनराज और शाह यह जो पना डिंपी क्या नाम है कावय के बीच में यह जो इतनी बड़ी बात हुई है इसके बार में किसी को बिलकुल भी सुद नहीं है और ये बात अंदर ही अंदर दब जाएगी दोनों के बीच में दिंपी के इस एक्सिलेंट के बाद जो शुरुआत हुई है वो शुरुआत और आगे बढ़ेगी केरिंग और बढ़ेगी तो ये थोड़ा सब्सक्राइब साव मामला जो है छुप जाएगा और हो सते हैं काफी देर तक चुपा रहेगा नहीं इतना हम आप जानते हैं तो देखते हैं क्या होते हैं मैं गदे फिल हाल डिंपी ने पहली बार शाह परिवार के लिए कुछ अच्छा तो कर ही दिया है आपका क्या कहना इ आणे विल्याद अपलोट उन्टेट लिए प्लॉट स रम्र चानल